बहुत सारी महिलाओं की दिक्कत होती है कि उसके अंदर अंडे बनते नहीं हैं अच्छे से, यानी कि अंडे का ग्रोथ ही नहीं होता है, फोलिकल मैच्योर ही नहीं होती है और कभी-कभी वहाँ पर फोलिकल अपने आप बन जाती है तो वो रप्चर अपने आप नहीं होती है, उसके लिए इंजेक्शन लेना पड़ता है या दवाई लेनी पड़ती है, तभी जाके वो रप्चर होके OVULATION होगा। तो यहाँ पर कुछ आप खान पान में चेंज करेंगे, कुछ ऐसी आप हैबिट डेवलप करेंगे, कुछ मैं होम रेमेडी बताने वाली वो अडप्ट करेंगे तो आपके अंदर अंडे अपने आप बनने भी लगेंगे, यानी कि फोलिकल का ग्रोथ अपने आप होगा और वो रप्चर भी अपने आप होगी, अपने आप फूट जाएगा, यानी कि OVULATION की जो प्रोसेस है वो स्मूथ चलेगी यदि आप डाइट में ये पांच चीज़ें ऐड कर लेते हैं तो। तो वो कौन सी चीज़ है, किस तरह से लेनी है और कुछ टाइम पे कितने दिन तक लेनी है, उसके लिए वीडियो आखिरी तक देखते रहेगा फ्रेंड। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए फ्री है और ऐसे ही नए नए वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करना भी नहीं भूलना है। तो चलिए शुरू करते हैं। अंडे अपने आप बने, उसका ग्रोथ अच्छा हो, अपने आप रप्चर हो, उसकी क्वालिटी अच्छी हो, उसके लिए आपको कौन से पांच सुपर फूड अपने डाइट में ऐड करने चाहिए। सबसे पहला बीटरूट यानी कि चुकंदर। चुकंदर के अंदर रिस्वेराट्रोल नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट है जो एज रिलेटेड आपके अंदर दिक्कतें आ रही है अंडे बनने में, उसको ठीक करने में बहुत सारी हेल्प करेगी। देखो, पहले की एज जो थी pregnancy conceive करने की वो ट्वेंटीज़ की थी और अभी रह गई थर्टीज़ की। बाईस पच्चीस में pregnancy conceive करने वाले लोग बहुत कम हैं और वहाँ पर भी, वहाँ पर एज वहाँ पे चाहे कम हो, लेकिन कभी-कभी दिक्कत आ जाती है कि अंडे कम एज में भी नहीं बन रहे, क्योंकि ए एम एच अभी छोटी एज में भी कम हो रहा है, यानी कि इनफर्टिलिटी की जो दिक्कत है वो बढ़ती जा रही है। तो बीटरूट के अंदर ये जो एंटीऑक्सीडेंट है वो आपको वहाँ पर अंडे अच्छे बने अपने आप और उसका इम्प्लांटेशन अच्छे से हो जाए, इसमें बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। दूसरा, बीटरूट के अंदर जो नाइट्रेट्स है वो क्या काम करेगा, वो आपकी एंडोमेट्रियम लाइनिंग को हेल्थी बनाने में हेल्प करेगा। इसलिए शायद आईवीएफ में जाने वाले पेशेंट को भी ये बोलते हैं कि आप चुकंदर ज़्यादा खाइए ताकि इम्प्लांटेशन के जो सक्सेस रेट है वो बढ़ जाए। तो बताइए नेचुरल प्रेगनेंसी में तो कितना हेल्प करेगा, तो बीटरूट आपको लेना ही चाहिए। बीटरूट किस तरह से लेंगे, बीटरूट का जूस बना के ले सकते हैं, इसकी स्लाइस ले सकते हैं आप सलाद के तौर पे। और यदि आप बीटरूट का जूस बना के ले रहे हैं तो कभी-कभी उसके साथ कैरेट मिला दो, तो कैरेट और चुकंदर का जूस ले लो, कभी ऑरेंज चुकंदर का जूस ले लो, कभी आप अनार चुकंदर का जूस ले लो। तो अलग-अलग उसके अंदर ऐड करेंगे तो विटामिन सी भी जाएगा और बीटरूट भी जाएगा, तो आपके अंदर अंडे अच्छे से बनने भी लगेंगे और इम्प्लांटेशन में भी हेल्प हो जाएगी। दूसरा जो सुपर फूड है वो है खजूर और अंजीर। खजूर और अंजीर क्यों? क्योंकि उसके अंदर आयरन और फोलेट इस तरह से है कि वहाँ पर आपके अंडे अपने आप बनने लगेंगे, उसका ग्रोथ होगा और अपने आप रप्चर भी हो जाएगा। शायद आपको ये पता है कि जहाँ पर प्रेगनेंसी प्लानिंग की शुरुआत आप करते हैं उसी दिन से आपको फोलिक एसिड लेने के लिए बोलते हैं ताकि बच्चे में हेल्थी बच्चा आए और उसके अंदर न्यूरल डिफेक्ट किसी भी तरह की ना आए। तो हेल्थी बच्चा आप चाहते हैं, हेल्थी प्रेगनेंसी आप चाहते हैं, आगे चल के मिसकैरेज के चांसेस कम करना चाहते हैं तो आपको वहाँ पर फोलिक एसिड स्टार्ट कर देनी चाहिए। फोलिक एसिड सप्लीमेंट के तौर पे तो लेनी चाहिए, लेकिन डाइट में यदि बात करें तो खजूर और अंजीर ऐसी चीज़ है जिसके अंदर आयरन और फोलेट भरपूर मात्रा में है, जो एंडोमेट्रियम लाइनिंग को इस तरह से रेडी करेगा, आपकी बच्चेदानी को इस तरह से तैयार करेगा कि वहाँ पर बच्चा उसी महीने चिपक जाएगा। तो ये अंजीर और खजूर किस तरह से लेना है, आप उसको रात में भिगो के सुबह में स्मूदी के जैसा बना के भी पी सकते हैं। उसके अंदर दूसरे नट्स भी डाल दीजिए, एक आधा बनाना डाल दीजिए तो अच्छे से स्मूदी तैयार हो जाएगी। बनाना में पोटेशियम मिलेगा, जो नट्स है उसमें से प्रोटीन और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मिल जाएगा, तो एक स्मूदी तैयार होगी, वो आपके अंदर एक मल्टीविटामिन टेबलेट की तरह काम कर देगा। तो इस तरह से अंजीर और खजूर में जो आयरन, फोलेट, पोटेशियम, फाइबर है, मैग्नीशियम है, कॉपर है, वो सारी चीज़ें आपके अंदर अंडे अच्छे से बनाएगा और इम्प्लांटेशन में भी हेल्प कर देगा। तीसरा सुपर फूड है सिनामन कलौंजी। सिनामन कलौंजी यदि आपके अंदर इंसुलिन रेजिस्टेंट डेवलप हो गया है, आपका वेट गेन हो गया, उसके बाद प्रेगनेंसी नहीं रुक रही है, या फिर आपको पीसीओडी की दिक्कत है, या फिर अंडे का ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो सिनामन कलौंजी वहाँ पर बहुत ही अच्छी तरह से आपका इंसुलिन को बैलेंस करने में हेल्प करेगा। इंसुलिन बैलेंस होंगे तो बाकी के हार्मोन बैलेंस होंगे, तो अंडे अपने आप बनने भी लगेंगे, फूट भी जाएगा अपने आप। तो सिनामन कलौंजी आपको लेना है। स्पेशली यदि आपको हाई एएमएच की दिक्कत है, पीसीओडी की दिक्कत है और आपके अंडे बन नहीं रहे हैं, पीरियड इरेगुलर है, पीरियड का फ्लो इरेगुलर है, तो सिनामन कलौंजी बहुत ही अच्छी तरह से हेल्प करेगा। दूसरा, यदि हस्बैंड के जो काउंट मोटिलिटी में कम है या रिलेशन रखने में दिक्कत आ रही है, टाइमिंग में दिक्कत, दिक्कत है, तो वहाँ पर भी सिनामन कलौंजी उतनी अच्छे से हेल्प कर देगा। किस तरह से लेना है, आपको एक गिलास गर्म पानी लेना है, उसके अंदर एक पिंच सिनामन डालना है, सिनामन पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा हनी डालिए। यदि वेट लॉस करना चाहते हैं तो थोड़ा सा नींबू भी डाल सकते हैं और उसको अच्छे से पी जाइए। सुबह में खाली पेट भी ले सकते हैं और रात में आप डिनर के पहले भी ले सकते हैं। तो सिनामन कलौंजी लेने से आपको अंडे अपने आप बनने लगेंगे, रप्चर भी अपने आप हो जाएगा। चौथा सुपर फूड है प्रोटीन। प्रोटीन यदि आपकी बॉडी में नहीं होगा तो अंडे और स्पर्म तो क्या, कोई भी सेल हेल्दी नहीं रहेगा। किसी भी सेल को बनाने के लिए, चाहे वो नया सेल हो या फिर आपके जो पुराने सेल को मेंटेन करना है, उसके लिए प्रोटीन आपकी बॉडी में चाहिए होगा। अब प्रोटीन कहाँ से मिलेगा? आप उसको स्प्राउट्स में से भी ले सकते हैं, अंडे में रहता है प्रोटीन, पनीर में रहता है, डेयरी प्रोडक्ट कोई भी ले लो, दूध, दही, छाछ, सब में प्रोटीन रहेगा। और दूसरा रहेगा प्रोटीन पाउडर। यदि आपको किसी भी तरह से खाने में टाइम नहीं मिल रहा, देखो मेरा एक रेसिपी प्रोटीन सलाद जिसमें स्प्राउट्स की रेसिपी है मेन, तो ये कभी-कभी बोलते हैं लोग कि मुझे टाइम नहीं मिलता, मैं जॉब करती हूँ या फिर वो अच्छे से बन नहीं पाते हैं। तो यदि स्प्राउट्स का टाइम नहीं मिलता तो अंडे ले लो। जिस दिन अंडे नहीं खा पाते उस दिन आप पनीर की कुछ आइटम ले लो, वो नहीं खा पाते उस दिन प्रोटीन पाउडर घर पे रखो। लेकिन चार में से एक चीज़ आपके पूरे दिन में पेट में जानी चाहिए। तो प्रोटीन अच्छे से लीजिए, प्रोटीन से आपके अंडे की क्वालिटी अच्छी होगी तो प्रेगनेंसी भी जल्दी रुकेगी, रुकने के बाद वहाँ पे मिस होने के चांसेस भी कम हो जाएंगे। पांचवा है विटामिन। विटामिन की टेबलेट आपको डेली के तौर पे एक लेनी चाहिए जब से आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हो, जिसके अंदर स्पेशली सारे विटामिन हो, मिनरल हो, जो अंडे की क्वालिटी अच्छी करेगी, दूसरा उसके अंदर कोक्यूटेन होना चाहिए। मुझे अक्सर लोग पूछते हैं कि मैं कौन सी विटामिन लूँ, तो विटामिन सिलेक्ट करते समय उसके अंदर कोक्यूटेन हो ये ध्यान में रखिए, क्योंकि प्रेगनेंसी प्लान करते समय कोक्यूटेन होगा तो अंडे अपने आप बनेंगे और उसको फूटने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो कोक्यूटेन देगा, तो अंडे अपने आप रप्चर हो उसके लिए कोक्यूटेन ज़रूरी है। तो ऐसे विटामिन सिलेक्ट कीजिए जिसके अंदर कोक्यूटेन हो। और अब वो कौन सी विटामिन है जिसके अंदर ये सारी चीज़ें होगी, तो वो है Neuherbs का ट्रू विटामिन। Neuherbs के ट्रू विटामिन के अंदर विटामिन ए है, विटामिन डी है, विटामिन ई है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है जैसे vitamin B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine और बी ट्वेल्व है। विटामिन सी है। दूसरे इसके अंदर मिनरल्स है जैसे magnesium, zinc, iron, copper, iodine, chromium और सेलेनियम है। हस्बैंड के लिए उसके अंदर है Korean ginseng, ginkgo biloba और लाइकोरिक एक्सट्रैक्ट, जो उसके स्पर्म की क्वालिटी को हेल्दी करने में, उसके परफॉर्मेंस में वहाँ पर इफेक्ट कर देगी। दूसरा उसके अंदर कोलिन है, कोक्यूटेन है और ल्यूटेन एस्टर है। तो ये सारी चीज़ें ऐसी है जो अंडे की क्वालिटी को मेंटेन करने में और इम्प्लांटेशन में हेल्प करेगी और हस्बैंड के जो स्पर्म है उसकी क्वालिटी को बढ़ाने में हेल्प करेगी। तो इसी तरह से आपको यदि प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो ट्रू विटामिन लेना ही चाहिए। और ये किस तरह से लेनी है, पूरे दिन में एक ही टेबलेट आपको लेनी है। यहाँ पर लिखा ही है वन से डे फॉर्मूला, यानी कि आपकी एक दिन की जो न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट है वो ये टेबलेट पूरी अच्छी तरह से फुलफिल करेगा। यदि आप इसको मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दी, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। तो वन से डे ये ट्रू विटामिन लेना आज ही आप स्टार्ट कर दीजिए। इस तरह से आप डाइट में अच्छे से ध्यान रखेंगे, विटामिन्स अच्छे से लेंगे तो अंडे अपने आप बनने लगेंगे, अपने आप रप्चर हो जाएगा। और OVULATION किस तरह से ट्रैक करेंगे आप, OVULATION ट्रैक करने के लिए आप किट का सहारा ले सकते हैं या फिर फोलिकुलर स्टडी करवा सकते हैं। और कुछ ना करे तो OVULATION डे का पता भी ना चलता हो तो रिलेशन आप रख दीजिए बीच के दस दिनों में, यानी कि यदि थर्टी डेज़ की साइकिल है तो आप आठ से बीस रिलेशन रख दो, पच्चीस दिन की साइकिल है तो सात से अठारह रिलेशन रख दो, यदि चालीस दिन की साइकिल है तो आप पंद्रह से तीस रिलेशन रख दो। इस तरह से आप वहाँ पर अपने बीच के जो दस दिन है वहाँ पर रिलेशन अच्छे से रखेंगे, बीच में OVULATION होगा, प्रेगनेंसी रुक जाएगी। और OVULATION ट्रैक करने के लिए कुछ साइन एंड सिम्टम बॉडी आपको बताती है तो उसके लिए अलग से वीडियो वो देखना ना भूले। इसमें से भी कुछ भी क्वेरी हो, कुछ भी आपको कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। यदि अंडे अच्छे से नहीं बन रहे, प्रेगनेंसी रुकने में और किसी तरह से दिक्कत आ रही है तो होम्योपैथी दवाएँ बहुत इफेक्टिवली हेल्प करती है, तो आप उसके लिए हमारी Telephonic appointment book करा सकते हैं। Telephonic appointment book कराने की सारी डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही, वहाँ पे Whatsapp नंबर दिया गया है, उसमें इतना ही कहना है मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर नया वीडियो आपको मिलता रहे। नोटिफिकेशन के लिए आप बेल आइकन प्रेस करना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे बाय।